हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है Rohit Kumar Khanna. Most common 100 injections की ये हमारी नाइन्थ वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम 81 से लेकर 90 तक injections को कवर करेंगे। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर पहली बार वीडियो देख रहे हो तो आपको मैं बता दूं, मैंने एक वीडियो सीरीज शुरू करी है जिसमें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा most common 100 injections use by medical practitioner और डॉक्टर्स। 10 वीडियोस मेरे चैनल के ऊपर आएंगी, 8 वीडियो आ चुकी हैं, ये आज वाली नाइन्थ वीडियो है। हर वीडियो में 10 injections कवर करे हैं, ऐसे ही 10 वीडियो में 100 injections आपके कवर हो जाएंगे। अगर आप फ्यूचर में ये वीडियो देख रहे हो तो 10 के 10 वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आज की वीडियो का जो पहला इंजेक्शन है एंड 81 नंबर इंजेक्शन है वो है स्नेक वेनम एंटीसीरम। ये 4 वेनम्स का कॉम्बिनेशन होता है, 4 वेनम्स का कॉम्बिनेशन होता है। इसका हमेशा आईवी इंट्रावेनस इस्तेमाल करा जाता है। इसके यूज़ के बारे में बात करें तो इसको स्नेक बाइट के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल करा जाता है। जब भी किसी को सांप काट जाता है, स्नेक बाइट कर जाता है, उसकी बाइट की वजह से जो बॉडी में टॉक्सिसिटी फैलती है, टॉक्सिक इफेक्ट फैलते हैं, उसका ट्रीटमेंट करने के लिए, उस टॉक्सिक इफेक्ट को प्रिवेंट करने के लिए स्नेक वेनम एंटीसीरम का इस्तेमाल करा जाता है। जो हमारा 82 नंबर इंजेक्शन है वो है सोडियम वैल्प्रोएट इंजेक्शन। ये एक एंटी कन्वल्सेंट इंजेक्शन है एंड इसका इस्तेमाल आईवी इन्फ्यूज़न में करा जाता है। अगर हम इसके यूजेस के बारे में बात करें तो एपिलेप्सी में जब किसी को सीजर्स आते हैं, उन सीजर्स को कंट्रोल करने के लिए सोडियम वैल्प्रोएट इंजेक्शन का इस्तेमाल करा जाता है। इसके अलावा बाइपोलर डिसऑर्डर्स में भी इसका इस्तेमाल करा जाता है। जो हमारा 83 नंबर इंजेक्शन है वो है स्ट्रेप्टोकाइनेस इंजेक्शन। स्ट्रेप्टोकाइनेस इंजेक्शन एक थ्रोम्बोलाइटिक इंजेक्शन है एंड इसका हमेशा इस्तेमाल आईवी इन्फ्यूज़न में करा जाता है। अगर हम इसके यूजेस के बारे में बात करें तो जब भी ब्लड वेसल्स में ब्लड क्लोट्स बन जाते हैं, उन ब्लड क्लोट्स को डिसॉल्व करने के लिए स्ट्रेप्टोकाइनेस इंजेक्शन का इस्तेमाल करा जाता है, जैसा मैंने आपको बताया क्योंकि ये थ्रोम्बोलाइटिक है। इसके अलावा पल्मोनरी एम्बोलिज्म में भी इसका काफ़ी इस्तेमाल करा जाता है। जो हमारा 84 नंबर इंजेक्शन है वो एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन है, टाइगेसाइक्लिन इंजेक्शन। अगर हम इसके ड्रग क्लास की बात करें तो ये ग्लाइसिल साइक्लिन क्लास की एंटीबायोटिक मेडिसिन है एंड आईवी इन्फ्यूज़न में इसका इस्तेमाल करा जाता है। यूजेस के बारे में बात करें, अगर किसी को स्किन का इन्फेक्शन है, इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन है या फिर कम्युनिटी एक्वायर्ड बैक्टीरियल निमोनिया है, उस कंडीशन में टाइगेसाइक्लिन का इस्तेमाल करा जाता है। जो हमारा 85 नंबर इंजेक्शन है वो है वैनकोमाइसिन इंजेक्शन। वैनकोमाइसिन इंजेक्शन एक ग्लाइकोपेप्टाइड क्लास की एंटीबायोटिक मेडिसिन है, इंजेक्शन है एंड इसका हमेशा आईवी इन्फ्यूज़न में आफ्टर डिल्यूशन, डिल्यूट करके इसका इस्तेमाल करा जाता है। यूजेस के बारे में बात करें तो एंडोकार्डिटिस में इसका इस्तेमाल करा जाता है, पेरिटोनिटिस में इसका इस्तेमाल करा जाता है, लंग्स इन्फेक्शन हो गया है किसी को, स्किन इन्फेक्शन हो गया है, सॉफ्ट टिश्यू का इन्फेक्शन हो गया है, ब्लड इन्फेक्शन, बोन्स का इन्फेक्शन हो गया है, या फिर यूरिनरी ट्रैक का इन्फेक्शन हो गया है, इसके अलावा रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन जैसे नमोनिया हो गया है, इन सभी का ट्रीटमेंट करने के लिए वैनकोमाइसिन इंजेक्शन का इस्तेमाल करा जाता है। जो हमारा 86 नंबर इंजेक्शन है वो है रोमीप्लोस्टिम इंजेक्शन। ये एक थ्रोम्बोपोइटिन रिसेप्टर एगोनिस्ट है। इसका हमेशा इस्तेमाल सब कुटेनियस एससी करा जाता है। अगर हम इसके यूजेस के बारे में बात करें तो इसका मेजरली इस्तेमाल क्रोनिक इम्यून थ्रोम्बोसाइटोपिनिया में करा जाता है। इस कंडीशन में जो ब्लड के जो प्लेटलेट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं, प्लेटलेट्स का लेवल काफ़ी कम हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लीडिंग स्टॉप नहीं हो पाती, काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग होती है। इसके अलावा ब्रूजिंग की प्रॉब्लम आती है, चोट लगने के बाद आ, कोई रेड कलर का, काफ़ी रेड कलर का या फिर नीले रंग का निशान पड़ जाता है चोट लगने के बाद। नोज़ से ब्लीडिंग होती है, गम से ब्लीडिंग होती है, जो गम्स होते हैं, ठीक है, मसूड़े होते हैं। इसके अलावा स्टूल के साथ भी ब्लीडिंग आती है। एंड जो फीमेल्स के केसेस में जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो काफ़ी हैवी ब्लीडिंग होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम में। इन सभी का ट्रीटमेंट करने के लिए रो, रोमीप्रोस्टिम का इस्तेमाल करा जाता है। जब जो स्टीरोइडल इंजेक्शन है वो भी काम करने बंद कर देते हैं, बाकी मेडिसिन काम करनी बंद कर देती हैं, तब इसका इस्तेमाल करा जाता है। जो हमारा 87 नंबर इंजेक्शन है वो है हमारी एनएस की जो ड्रिप आती है 0.9 परसेंट वेट बाय वॉल्यूम, जिसमें सोडियम क्लोराइड होता है। 500 ml की ये ड्रिप होती है। इसका हमेशा आईवी इस्तेमाल करा जाता है, आपको पता होगा। इसका मेजरली इस्तेमाल करा जाता है जब भी किसी को शॉर्ट टर्म फ्लूइड रिप्लेसमेंट करनी होती है, जैसे डिहाइड्रेशन किसी को हो गई है, किसी इंजरी की वजह से फ्लूइड रिप्लेसमेंट करनी है, उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल करा जाता है। इसके अलावा जब इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस हो जाते हैं, किसी के जो सॉल्ट्स हैं बॉडी में वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल करा जाता है। नेक्स्ट हमारा 88 नंबर इंजेक्शन है N S three percent weight by volume, जो हमने पहले डिस्कस किया था वो zero point nine percent weight by volume था, ये three percent weight by volume है। इसका भी इस्तेमाल शॉर्ट टर्म फ्लूइड रिप्लेसमेंट में करा जाता है, इलेक्ट्रोलाइट डिसबैलेंस में करा जाता है। जो हमारा 89 नंबर इंजेक्शन है वो है डी एन एस की ड्रिप हमारी 500 ml की आती है, जिसमें सोडियम क्लोराइड जिसको NaCl बोला जाता है वो 0.9% होता है। एंड जो डेक्सट्रोज की उसमें अमाउंट है वो 5% भी होती है। एंड एक दूसरी इसकी कॉम्पोजिशन आती है उसमें डेक्सट्रोज 10% होता है। इसका इस्तेमाल के बारे में बात करें कहाँ यूज़ करा जाता है, तो बॉडी के फ्लूइड रिस्टोर करने के लिए, इसके अलावा जैसा मैंने आपको फ्लूइड रिप्लेसमेंट के लिए, फ्लूइड रिस्टोर करने के लिए, इलेक्ट्रोलाइट डिसबैलेंस में, डिहाइड्रेशन में, कार्बोहाइड्रेट डिप्लीशन में भी इसका इस्तेमाल करा जाता है। सो ये हमारी होगी D N S eighty nine number हमारी आईवी ड्रिप। जो हमारा 90 नंबर इंजेक्शन है वो है डेक्सट्रोज की 25% वाली ड्रिप, 25% वेट बाय वॉल्यूम इसमें डेक्सट्रोज होता है। इसका हमेशा आईवी इस्तेमाल करा जाता है। जो मैंने आपको डीएनएस ऊपर बताई और ये जो डेक्सट्रोज बता रहा हूँ, इसका ध्यान रखना है कि डायबिटीज़ के पेशेंट में इसका इस्तेमाल नहीं करा जाता, क्योंकि इसमें डेक्सट्रोज होता है। सो ये जो मैंने आपको डेक्सट्रोज 25 परसेंट वाली बताई है, इसका इस्तेमाल फ्लूइड रिप्लेसमेंट में करा जाता है। इसके अलावा जब हाइपोग्लाइसीमिया की प्रॉब्लम किसी को आ जाती है, जो बॉडी के ब्लड के शुगर लेवल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाते हैं, उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल करा जाता है। सो ये आज की वीडियो मिला के हमारे 90 इंजेक्शन पूरे हो गए हैं। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ आज के injection: snake venom antiserum, sodium valproate, streptokinase, tigecycline, vancomycin, romiplostim. इसके अलावा जो मैंने आपको N S zero point nine percent weight by volume five hundred M L वाली, N S three percent weight by volume, D N S five hundred M L वाली and dextrose twenty five percent. Ninety injection हमारे पूरे हो गए हैं। एक लास्ट वीडियो रह गई है, वो भी आपको एक दो दिन में मिल जाएगी। उस वीडियो के बाद आपके 100 इंजेक्शंस पूरे हो जाएंगे। I hope कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होंगी। अपने मेडिकल फार्मा नर्सिंग रिलेटेड दोस्तों के साथ चैनल को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए एंड जो भी इस जिसको भी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है कमेंट करें, ज़रूर कमेंट करें। एंड इसके अलावा अगर और कोई इंजेक्शन चाहिए उसके बारे में भी कमेंट करें, सेपरेट से वीडियो बना दी जाएगी। मेरे को मेरे Instagram रोहित कुमार हेल्थ के ऊपर जरूर फॉलो कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.